हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे क्लास वन की EVS का chapter number seventeen safety rules. कौन कौन से रूल्स ऐसे होने चाहिए जो हमें फॉलो करने चाहिए ताकि हम सेफ रहें, ठीक है। Tanya's brother Aryan was running on the stairs. Tanya का जो भाई है आर्यन, वो भाग रहा था स्टेयर्स पे, जिसकी वजह से क्या हुआ, वो गिर गया सीढ़ियों से और उसको चोट लग गई और उसको चोट बहुत ज़्यादा लगी। अब वो बहुत ज़्यादा रो रहा था तो वो मम्मा के पास गया भागकर। तो मम्मा ने उसको क्या समझाया कि जब भी हम स्टेयर्स पर हों तो हमें कभी भी भागना नहीं चाहिए, क्योंकि उसमें गिरने का खतरा बना रहता है, तो हमें बहुत केयरफुल रहना चाहिए, ठीक है। और हमेशा SAFETYRULES को फॉलो करना चाहिए ताकि हम एक्सीडेंट्स को अवॉइड कर सकें, मतलब हमारे एक्सीडेंट ना हो इसके लिए हमें कुछ रूल्स को फॉलो करना पड़ता है। जैसे कि कभी भी हमें स्टेयर्स पे नहीं भागना चाहिए, कभी भी तो हम सेफ्टी, देखो हम यहाँ पे सेफ्टी एट होम है ना, कि आप घर में कौन-कौन सी सेफ्टी कर सकते हो कि कभी भी स्टेयर्स पे नहीं भागना चाहिए, इलेक्ट्रिक प्लग्स, प्लग्स को, स्विचेस जो होते हैं उनको हमें गीले हाथों से कभी भी टच नहीं करना चाहिए, क्योंकि जब हम गीले हाथ से कोई भी स्विच को टच करते हैं तो क्या होता है, हमें करंट लगता है, ठीक है। कभी भी आग से खेलना नहीं चाहिए, do not play with fire. Do not peep over the railings, कभी भी रेलिंग पर खड़े होकर ना आगे की तरफ झुकना नहीं चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से हमारा जो बैलेंस है वो बिगड़ जाता है और हम आगे की तरफ गिर जाते हैं, जिसकी वजह से एक्सीडेंट्स होने के खतरे बने रहते हैं कि हमारे साथ कोई इंसिडेंट हो जाएगा और हमें चोट लग जाएगी। नेक्स्ट वन है सेफ्टी ऑन द रोड। अब हम रोड पर कौन-कौन सी सेफ्टी कर सकते हैं, कौन-कौन सी सेफ्टी, सेफ जो रूल्स हैं हमें फॉलो करने चाहिए। हमें हमेशा फुटपाथ पर चलना चाहिए और जब हम रोड क्रॉस कर रहे हों तो ज़ेबरा क्रॉसिंग से ही हमें रोड को क्रॉस करना चाहिए। जब हम रोड को क्रॉस करते हैं पहले लेफ्ट देखना चाहिए, फिर राइट देखना चाहिए, फिर से लेफ्ट देखना चाहिए और उसके बाद हमें क्या करना है, जब हम दोनों तरफ देख लें कि भाई दोनों तरफ से कहीं से भी कोई भी व्हीकल नहीं आ रहा है, तब हमें रोड को क्रॉस करना चाहिए। कभी भी हमें रोड पर खेलना नहीं चाहिए। क्यों नहीं खेलना चाहिए भाई? क्योंकि रोड पर व्हीकल्स होते हैं, बहुत सारी गाड़ियाँ होती हैं जो आना जाना करती रहती हैं, जिसकी वजह से हमें चोट लगने का खतरा बना रहता है। सेफ्टी एट स्कूल। अब स्कूल में कौन-कौन सी सेफ्टी हो सकती है, हम कौन-कौन से रूल्स को फॉलो कर सकते हैं। Do not jump on the furniture. कभी भी फर्नीचर पे जंप नहीं करना चाहिए, स्कूल की टेबल चेयर पे कभी भी जंप नहीं करना चाहिए, कभी भी एक दूसरे को पुश नहीं करना चाहिए जब हम जीने पर हों या फिर हम झूले पर हों। स्विंग मीन्स झूला, स्टेयर्स मीन्स जीना। तो जब हम जीने पर या स्विंग पर हों, झूले पर हों, तो हमें कभी भी एक दूसरे को क्या नहीं करना चाहिए, धक्का नहीं देना चाहिए, अपनी टर्न का इंतज़ार करना चाहिए। नाउ सेफ्टी वाइल ट्रैवलिंग। अगर हम रास्ते में हैं तो हमें क्या कौन-कौन से SAFETYRULES फॉलो करने चाहिए।
Stand in a queue while waiting for a bus. अगर आप बस का वेट कर रहे हैं तो आपको एक लाइन में खड़े रहना चाहिए। Never get in और get out of a moving vehicle. कभी भी चलते हुए व्हीकल से आपको एकदम बाहर नहीं उतरना है और ना ही चढ़ना है। चलते हुए व्हीकल से ना ही चढ़ना है और ना ही उतरना है। Do not put your arm और head out of the moving vehicle. कभी भी चलती हुई गाड़ी से अपना सर और हाथ बाहर नहीं निकालना है। Accidents are very painful and sometimes people get badly hurt. जो एक्सीडेंट्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा पेनफुल होते हैं, जिसकी वजह से लोग बहुत ज़्यादा हर्ट हो जाते हैं। इसलिए हमें हमेशा SAFETYRULES को फॉलो करना चाहिए, जिससे हम एक्सीडेंट्स को बचा सकते हैं और हमारा एक्सीडेंट होने से बच सकता है। अब कौन-कौन सी वार्निंग है कि हमें शार्प ऑब्जेक्ट से नहीं खेलना चाहिए। छोटे बच्चों के हाथ में कभी भी सीजर, नाइफ या ब्लेड नहीं होने चाहिए। अगर उन्हें अपना कोई क्राफ्ट वर्क करना भी है तो बच्चों की क्राफ्ट सीजर अलग से आती है, उसको लेना चाहिए और उसी के साथ उनको अपना क्राफ्ट वर्क करना चाहिए। तो इस तरह से आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। अब इसकी एक्सरसाइज कर लेते हैं। Tick the right option. We should be careful, हमें केयरफुल होना चाहिए ताकि हमारे एक्सीडेंट्स हम अवॉइड कर सकें। We should walk on, हमें हमेशा फुटपाथ पर चलना चाहिए। We should never touch, हमें कभी भी टच नहीं करना चाहिए इलेक्ट्रिक प्लग्स को। इलेक्ट्रिक प्लग्स मतलब इलेक्ट्रिक स्विचेस को विद वेट हैंड्स। कभी भी गीले हाथों से हमें इलेक्ट्रिक प्लग्स को टच नहीं करना चाहिए। We should not push, कभी भी हमें धक्का नहीं देना चाहिए किसी भी बच्चे को। अभी कुछ जम्बल वर्ड्स हैं, तो ये है fire, zebra, road, stairs. Stairs means Jeena. Fill in the blanks with the words given below. यहाँ पर क्यू, रेलिंग, स्विंग, क्रॉस, यहाँ पे वर्ड्स दे रखे हैं, अब हमें इस पे फिल करना है। Do not peep over the railing. Peep means झुकना, जब हम आगे की तरफ ज़्यादा झुक जाते हैं तो हमें रेलिंग पे झुकना नहीं चाहिए। Do not push other children on the swing, कभी भी हमें झूले पर किसी दूसरे बच्चे को धक्का नहीं देना चाहिए। स्टैंड इन अ क्यू, हमेशा हमें लाइन में खड़े होना चाहिए जब हम बस का वेट कर रहे हों। We should cross the road at zebra crossing, जब हम, हमें रोड क्रॉस करनी हो तो हमें जेब्रा क्रॉसिंग से ही रोड को क्रॉस करना चाहिए। Write true और false for the false statements. Do not run on stairs, हमें कभी भी स्टेयर्स पर रन नहीं करना चाहिए, बिल्कुल सही बात है। Never play on the road, कभी भी रोड पर नहीं खेलना चाहिए, true. Do not jump on furniture, कभी फर्नीचर पे भी जंप नहीं करना चाहिए, बिल्कुल सही बात है। Always walk on the footpath, footpath, हमेशा हमें फुटपाथ पर चलना चाहिए, बिल्कुल सही बात है।
From where should we cross the road? हमें कहाँ से रोड को क्रॉस करना चाहिए? We should cross the road at zebra crossing only. हमें हमेशा जेब्रा क्रॉसिंग से ही क्या करना चाहिए, रोड को क्रॉस करना चाहिए। Write any one safety rule we should follow while travelling. कौन सा एक सेफ्टी रूल है जो हमें फॉलो करना चाहिए जब हम ट्रैवलिंग कर रहे हों? We should always follow safety rules. हमें हमेशा सेफ्टी रूल को फॉलो करना चाहिए। और आप इसमें ये भी लिख सकते हैं कि आपको अपनी ही लाइन में चलना चाहिए या फिर क्यू में रहना चाहिए अपनी, ताकि आप कोई भी जो एक्सीडेंट है उसको आप बचा सकें। तो इस तरीके से आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। ये कुछ सेफ्टी रूल्स हैं, जो साइंस हैं, रोड साइंस हैं, जो आपको पता होने चाहिए। तो इस तरीके से आप एक्सीडेंट्स को बचा सकते हैं। That's all for now, thank you.